Hello friends, welcome to Surti designer. तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर आपने देखा होगा कि हमने यहाँ पर जो वीडियो डाली थी वो अपलोड की थी, वो मैंने यहाँ पर ये फ्रंट पार्ट को कंप्लीट कर लिया था और अब इसका हम बैक पार्ट और स्लीव्स को स्टिच करेंगे। तो बहुत ही डिज़ाइनर बैक बनने वाला है इसका, तो आप इसे ज़रूर से देखिएगा और पूरी वीडियो को देखिएगा। तो चलिए अब हम इसकी जो बैक पार्ट की कटिंग है उसको स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमें नेक की विड्थ ले लेनी है 3.25 इंच। तो हमने यहाँ पर नेक की विड्थ ले ली है 3.25 इंच और अब इसकी जो लेंथ है वो हमें लेनी है। इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें रखनी है 13.5 इंच, साढ़े तेरह इंच रखनी है। और अब यहाँ पर हम एक मार्किंग और करेंगे, वो करेंगे हम 9.5 इंच पर। तो देखिए 9.5 इंच पे मार्किंग की इस तरीके से। अब यहाँ पर इसकी जो विड्थ है वो 5 इंच रखनी है। तो देखिए अगर आपको ज़्यादा डीप और ब्रॉड नहीं चाहिए तो आप इसे 4 इंच भी ले सकते हैं, जो भी हमने 5 इंच की मार्किंग की है। और यहाँ पर हमें देखिए शेप दे देना है। ये देखिए नीचे के साइड से इस तरीके से शेप आएगा। अब जितना भी नेक आपको रखना है लेंथ में उतना आप रख, आपको यहाँ पे इस तरीके से मार्किंग करनी है। तो मुझे यहाँ पर 11 इंच रखना था, तो मैंने 11 इंच पर इस तरीके से स्ट्रेट में लाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर हमें नेक की वीट रखनी है ढाई इंच, तो मैंने यहाँ पे ढाई इंच पे मार्किंग की और इस तरीके से शेप दे दिया है। अब यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे डेढ़ इंच पर और इस तरीके से शेप देना है। ये देखिए, और अब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इस तरीके से कट किया और ये वाले पार्ट को भी कट कर लेना है। ये देखिए, तो ये यहाँ पे हमारे थ्री पार्ट्स कट हुए हैं, इनको भी हम साइड में रखेंगे और ये वाली जो नेक है उसको हमें स्टिच करना है। तो यहाँ पर जो हमारा मेन Fabric है उसको लेना है हमें। तो इसको हमने यहाँ पर राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे। तो मैंने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं कर रही हूँ, अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और पहले हमें यहाँ पे देखिए नीचे के साइड बॉर्डर दी हुई है, तो पहले हम इस तरीके से इस तरह से स्टिच करेंगे इसे।
ताकि जो बॉर्डर है वो हमारी नीचे के साइड से इक्वल आ जाए। अब यहाँ पर हमें इसे पिनअप कर लेना है। तो सभी साइड से हम इसे पिनअप करेंगे। अभी देखिए ऊपर पार्ट था, अपर पार्ट था, तो अपर पार्ट हमने यहाँ पे यू लिख दिया है ताकि हमें समझ में आए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि हम भूल जाते हैं कि हम ये हमारा ऊपर वाला पार्ट था या नीचे वाला, तो इसलिए हमने यहाँ पर उसको मार्क यहाँ पे लिख दिया है कि ये हमारा अपर पार्ट है। अब देखिए यहाँ पर नेक को स्टिच कर लिया। नेक का जो एक्स्ट्रा Fabric होगा उसको हम कट करेंगे, पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से कट लगाना है। कट लगा लिया और इसे हमें पलट लेना है। ये देखिए, तो ये जो अंदर वाला पार्ट है उसको निकाल लेना है दूसरे साइड पर। तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी क्योंकि क्या है ना, नीचे के साइड से हमने सिर्फ उसको थोड़ा सा ही रखा था। अगर आप ज़्यादा रखते तो यहाँ पर ये इजीली निकल जाता, लेकिन ये भी निकल जाएगा। आ, अब इतना तो हमें करना ही पड़ेगा अगर डिज़ाइनर बैग बनाना है हमें तो। तो इसको अच्छे से निकाल लेना है हमें। तो फ्रेंड्स, आपको और भी designer blouse बनाने हैं तो मेरे चैनल पर उनकी सभी की वीडियो अपलोड है, तो आप जाकर उसे देख सकते हैं और बना सकते हैं कि बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन मैंने उसके आपके साथ शेयर की है, तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। बोट नेक प्रिंसेस कट के चार्ट भी अपलोड किए हैं और कटोरी कट का चार्ट भी अपलोड किया है, तो आप उसको देख के कोई भी साइज़ का आप blouse बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमें इसको पूरा निकाल लेना है। तो देखिए इसे हमने निकाल लिया है और इसे अब अच्छे से सेट कर लेना है।
तो देखिए इसको हमने आयरन से अच्छे से सेट किया है और अब यहाँ पर हमें साइड से स्टिच कर लेना है इसे और साइड का जो भी एक्स्ट्रा Fabric होगा उसको हमें कट करना है। तो ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। अब यहाँ पर ये वाला जो पार्ट था उसको हम पेपर पेस्टिंग पर कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये डबल पेपर पेस्टिंग लिया है, इसको इस तरीके से रखना है। यहाँ पर हमें स्टिचिंग के लिए मार्जिन ले लेना है, तो हाफ इंच से भी कम मार्जिन हमने यहाँ पर लिया है और अंदर के साइड से हमें वन इंच एक्स्ट्रा ले लेना है और इसे हम कट करेंगे। इसे जिस भी Fabric पर हमें डिज़ाइन बनानी है उस पर हमें इसे पेस्ट कर लेना है। तो ये अपर पार्ट है हमारा। तो पहले हम यहाँ पर पाइपिंग लगाएंगे इसमें। तो मैंने यहाँ पर ये रेडीमेड येलो कलर की पाइपिंग ली हुई है, क्योंकि इसमें हमारा येलो कलर भी है, रेड कलर भी है और ग्रीन कलर भी है, तो हम यहाँ पर तीनों कलर यूज़ कर सकते हैं और गोल्डन कलर भी है। यहाँ पे देखिए कट लग करके हमें इसे लगाया है। इस तरह से पूरे ही नेक पर हमें ये लगा लेना है। तो देखिए इसे लगाया। अब यहाँ पर देखिए इसमें फिनिशिंग नहीं आ रही है, फिनिशिंग नहीं आ रही है तो हमें यहाँ पर कट लगा लेना है। तो जितनी भी आपकी हार्ड पाइपिंग होगी उसमें फिनिशिंग आ जाएगी। बस आपको इसको एक बार आयरन कर लेना है अच्छे से, पर बहुत ही ध्यान से हमें आयरन करना होता है blouse पर। और ये जो सॉफ्ट blouse होते हैं उन पर तो बहुत ही ज़्यादा हमें ध्यान देना होता है। तो देखिए पाइपिंग तो हमारी हो गई। अब ये वाले पार्ट को हमने लाइनिंग के साथ पेस्ट कर लिया है। अब जिस भी Fabric पर डिज़ाइन बनानी है उसको हमें राइट साइड पर रख लिया है और इसका एक्स्ट्रा कट करेंगे, यहाँ पर कट लगाएंगे और इसे पलट देना है। पलटने के बाद इस पर हम आयरन करेंगे।
आयरन हमने इस पर कर लिया है। अभी हमारा अपर पार्ट है तो यहाँ पर हमने अपर लिख दिया। साइड से जो एक्स्ट्रा है उसको हमें कट कर लेना है। अब हमें यहाँ पे पाइपिंग लगानी है, तो मैंने यहाँ पर मोतियों वाली पाइपिंग यूज़ की है। तो इसे हम सिंगल फुट से लगाएंगे, क्योंकि डबल फुट से अगर आप लगाएंगे तो इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी। दूसरे पार्ट में भी इसी तरीके से लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिए। अब जो हमारे ये वाला पार्ट था उसको भी हम यहाँ पर पेपर पेस्टिंग पर कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा स्टिचिंग के लिए लिया है Fabric. तो देखिए वैसे तो हमने यहाँ पर नेक जब कट किया था तो हमने यहाँ पर सिर्फ इसको एक ही बार हमने मार्किंग की थी, लेकिन जब हम इसे स्टिच करेंगे ना तो हम यहाँ पर इसको चार बनाएंगे, यानी कि वैसे तो हम इसे दो बनाते दोनों साइड के, लेकिन हमें इसे अब चार बनाना है क्योंकि हम डिज़ाइन यहाँ पर थोड़ी सी डिफरेंट कर रहे हैं। तो आपको इस टाइप के फोर बना लेने हैं। तो आप अलग अलग Fabric में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि दो आप अलग Fabric के ले सकते हैं और दो आप अलग Fabric के ले सकते हैं। और ये वाले पार्ट को भी हमें यहाँ पर इस तरह से इस तरह से हमने यहाँ पर मार्किंग करनी है। तो यहाँ से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है और जो पहले वाले थे उनको भी हमने यहाँ पर वन इंच ही एक्स्ट्रा लिया था। और इसे हमें कट कर लेना है और Lining Fabric पर पेस्ट करना है। तो इनको पेस्ट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर हम इसे देखिए जब हमने इसके ऊपर रखा तो ये ट्रांसपेरेंट हो रहा था, यानी कि जो हमारा पेपर पेस्टिंग था वो दिख रहा था। तो इसके लिए हमने यहाँ पर पहले Lining Fabric रखा, उसके ऊपर मैन Fabric, और उसके ऊपर ये पेपर पेस्टिंग वाला Fabric रखना है और उसको स्टिच कर लेना है। कट लगाएंगे और इसको पलट देना है।
अब देखिए यहाँ पर हमें इसमें भी ये जो Fabric था ग्रीन वो ट्रांसपेरेंट हो रहा था, तो हमने जो मेन Fabric ही था हमारा, यानी कि जो हमें एक डिज़ाइन बनानी है वो वाला Fabric, तो उसको ही हमने डबल करके और यहाँ पर लगा लिया है। बाकी साइड से भी स्टिच करेंगे। अब यहाँ पर हमने लेस लगा लेनी है। तो देखिए लेस को लगा लिया है और यहाँ पे ये दो पार्ट हमने और भी बना लिए हैं, ये देखिए। तो इनमें हमें लेस लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने मोतियों वाली ही लेस ली है, लेकिन थोड़ी सी डिफरेंट ली है। तो इसे हमें सिंगल फुट से लगाना है, आप डबल फुट से भी लगा सकते हैं। इसी तरीके से पूरे में ही हमें ये लेस को लगाना है। तो देखिए लगा लिया है और अब यहाँ पर हमें इसे सेट कर लेना है अच्छे से। तो पहले हम यहाँ पर इसे इस तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच किए, ये वाले पार्ट हमें यहाँ पर इस तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से जो है हमारा नेक वो आएगा। तो इसे हमें अच्छे से सेट करना है ताकि जो हमारे सभी पार्ट्स हैं वो इक्वल इक्वल दिखे। तो हमें इसे पिन अप कर लेना है।
और अब इसे हमें स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि फिनिशिंग के साथ हम इसे स्टिच करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मोतियों की लेस लगी है। तो जहाँ पर भी मोतियों की लेस लगी है वहाँ पर हमें सिंगल फुट ही यूज़ करना है। तो देखिए स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर ये जो सेंटर के पार्ट्स हैं उनको भी हमें अच्छे से स्टिच कर लेना है, क्योंकि वो हमारे खुले हुए हैं अभी। तो उसके लिए मैंने सिंगल फुट यूज़ किया है। अब यहाँ पर हमें लेस लगा लेनी है। तो मैंने यहाँ पर लाइट गोल्डन कलर की लेस यूज़ की है, क्योंकि blouse की जो बॉर्डर है वो इसी सेम कलर की है, तो इसलिए हमें यहाँ पर इस तरह से उसको यहाँ पर स्टिच कर लिया है। तो जैसा जैसा हमने शेप दिया है नेक का वैसे ही हमें इसे स्टिच करना है। और यहाँ पर थोड़ा धीरे ही लगाएंगे, क्योंकि मोतियों की लेस लगी है तो उसके वजह से हमारी नीडल जो है वो टूट भी सकती है, तो इसलिए आपको यहाँ पर धीरे धीरे कर कर ही लगाना है। साइड से एक स्टिच और कर लेना है। ये देखिए नेक को स्टिच कर लिया है। तो नेक अच्छे से सेट भी हो गया है। और अब हमें बैक टक्स लगाने हैं, जिसकी लेंथ हम रखेंगे फोर इंच। और नीचे के साइड पाइपिंग लगा लेनी है येलो कलर की।
ये देखिए इस तरह से साइड से एक स्टिच और कर लेना है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो बैक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है और अब हमें स्लीव्स को स्टिच करना है। स्लीव्स में जॉइंट लगा लिया है। अब यहाँ पे 9.5 इंच लेना है क्योंकि जो आर्मोल था वो इतना ही आ रहा था। अब यहाँ पे जो हमारा राउंड है वो है थर्टीन इंच, तो उसका हाफ लेंगे 6.5 इंच, टू इंच प्लस करेंगे मार्जिन का, तो 8.5 इंच पे मार्किंग करते हुए कट किया। टू पार्ट्स में फ्रंट के लिए शेप देना है। अब यहाँ पे मोतियों वाली लेस लगा रहे हैं तो इसलिए सिंगल फुट यूज़ करना है, इसे हमें अंदर की साइड रखते हुए लगाना है। और जो हमारा मेन Fabric है उसे हमने राइट साइड पर रखा है। स्टिच किया, इसके ऊपर हम Lining Fabric को स्टिच करेंगे। कट लगा लेना है यहाँ पर इस तरीके से, एक स्टिच Lining Fabric के ऊपर से करेंगे। इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा Fabric कट कर लिया है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर को स्टिच कर लेना है। शोल्डर स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें स्लीव्स को स्टिच करना है। तो देखिए स्लीव्स स्टिच करने से पहले जो हमारी फिटिंग है, फिटिंग के साइड आपको देख लेना है कि दोनों पार्ट्स हमारे बराबर आ रहे हैं या नहीं। अगर नहीं आ रहे हैं तो आपको फिटिंग की साइड से उनको बराबर कर लेना है। कि साइड से हमने स्टिच कर लिया एक पैर का मार्जिन रखते हुए, और अब यहाँ पर हमें इस तरीके से फिटिंग लगा लेनी है। स्लीव्स राउंड का हाफ ले लेना है हमें। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हम फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स हमारे designer blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.